corona काल में Work From Home ने कंपनीज का काम जारी रखा और लोगों की नौकरियों को भी बचाने का काम किया, लेकिन घर से काम करते वक्त अब लोग बोर होने लगे हैं। वो अपने ऑफिस के माहौल को मिस कर रहे हैं। JLL के सर्वे में दावा किया गया है और कहा गया कि एशिया के बाकी इलाकों की जगह भारत में ऑफिस को मिस करने वालों की संख्या ज्यादा है।
corona महामारी के चलते लगे lockdown और उससे Work From Home को बढ़ावा मिलने से घर में कैद लोग अब उकताने लगे हैं। JLL के सर्वे में दावा किया गया कि बीते 3 महीनों से घर में काम कर रहे लोग अब ऑफिस जाना चाहते हैं। इस दिलचस्प रुझान के मुताबिक 82% कर्मचारियों ने ऑफिस को मिस करने की बात मानी है। कर्मचारियों का कहना है कि काम के घंटे तय न होना, लगातार वीडियो बैठक और lockdown के चलते काम के बेहतर विकल्पों की कमी तनाव का कारण बन रही है। हालांकि रिपोर्ट में यह भी कहा गया है कि कर्मचारी घर से काम करने की आजादी का आनंद ले रहे हैं, लेकिन वो एक दूसरे से आमने सामने की बातचीत को मिस कर रहे हैं। भारत में लोग घर से काम करने को अच्छा तो मान रहे हैं, पर ऑफिस के माहौल को भी मिस कर रहे हैं। कंपनी के भविष्य को लेकर भरोसे की बात करें तो भारत सबसे बेहतर देश के रूप में उभरा है। यहाँ 86% कर्मचारी मानते हैं कि कंपनी के भविष्य पर उन्हें पूरा यकीन है। एशिया पैसिफिक में यह आंकड़ा 65% है। सर्वे में पता चला है कि कंपनी कल्चर के तौर पर ऑफिस लगातार महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है, लेकिन ऑफिस मिस करने वालों के लिए बुरी खबर टीमलीज के एक सर्वे में भी सामने आई है। इसके मुताबिक हायरिंग सेंटिमेंट पिछले साल की पहली छमाही की तुलना में 86 पॉइंट कम हो गया है। टीमलीज ने ट्रैवल, हॉस्पिटैलिटी समेत 21 सेक्टर्स के आधार पर यह रिपोर्ट तैयार की है। जिन सेक्टर्स में अनलॉक के बाद से हायरिंग हो रही है उसमें हेल्थ केयर, फार्मा में 21% हायरिंग बढ़ी है। इसके अलावा नौकरी खोजने वालों के लिए टीमलीज के सर्वे में साफ हो गया है कि उन्हें किन सेक्टर्स में आसानी से नौकरी मिल सकती है। इनमें KPO में अनलॉक 1 से 20%, ई कॉमर्स और टेक स्टार्टअप में 19%, एजुकेशन में 17%, टेलीकम्युनिकेशन में 15%, IT में 15%, रिटेल में 14%, एग्री में 13%, FMCG में 12% और पावर एनर्जी में 10% की बढ़ोतरी देखी गई है। वैसे lockdown के समय से लेकर अब तक के हायरिंग सेंटीमेंट को देखें तो देश में 6 सेक्टर इस मामले में सबसे आगे रहे।
इनमें हेल्थ केयर में 33%, एजुकेशन सर्विसेज में 27%, एग्री और एग्रो केमिकल्स में 15%, IT में 22%, FMCG में 24% और पावर एंड एनर्जी में 21% का सुधार हुआ है। शहरों की बात करें तो बेंगलुरु नौकरियां देने के मामले में सबसे आगे है। इसके बाद दिल्ली, हैदराबाद, चंडीगढ़, मुंबई, कोलकाता और पुणे का नंबर है। आज तक ब्यूरो।
चीन को भारत से हर मोर्चे पर मुंह की खानी पड़ रही है। सीमा पर सेना ने अपने पराक्रम से चीन की नाक में दम किया है, तो कूटनीति और रणनीति के मामले में भी चीन चारों खाने चित हो गया है। अब भारत की तमाम छोटी बड़ी कंपनीज ने चीन से आयात के ऑर्डर कैंसिल कर वहां के कारोबार को भी चोट पहुंचानी शुरू कर दी है।
सीमा पर जवान, चर्चा में रणनीतिकार और कारोबारियों ने बाजार में चीन की कमर तोड़ने का काम शुरू कर दिया है। चीन को चारों खाने चित्त करने के लिए हर भारतीय कमर कसकर तैयार है। बीते कई हफ्तों से एक के बाद एक देश की कई दिग्गज कंपनियां चीन को दिए गए ऑर्डर कैंसिल करने में लगी हैं। पिछले दिनों में भारत की इलेक्ट्रिकल इक्विपमेंट और इलेक्ट्रॉनिक्स इंडस्ट्री ने चीनी कंपनियों के ऑर्डर को बड़े लेवल पर कैंसिल करना शुरू कर दिया। अब इन ऑर्डर्स के लिए ये कंपनियां नए ठिकानों की तलाश में जुट गई हैं। ये कंपनियां पावर डिस्ट्रीब्यूशन और ट्रांसमिशन गियर के ऑर्डर कैंसिल कर रही हैं और दूसरे देशों से ज्यादा कीमत के बावजूद ये सारे सामान मंगा रही हैं। इसकी शुरुआत मई से हुई है, जब से पीएम मोदी ने वोकल फॉर लोकल का ऐलान किया था। इस महीने पावर गियर के आयात पर लगे तमाम प्रतिबंधों के चलते इस मुहिम को और बल मिला है, लेकिन इंडस्ट्री ये भी तय कर लेना चाहती है कि इसकी वजह से सप्लाई न रुके। Indian electrical and electronics manufacturer association यानी IEEMA के मुताबिक अब तक इंडस्ट्री में कच्चा माल, असेंबली का सामान और काफी सारा बनाया गया सामान चीन से मंगाया जाता था, लेकिन अब ये इंडस्ट्री विकल्प तलाश कर रही है जिससे चीन के सामान की सप्लाई को रोका जा सके। दरअसल आत्मनिर्भर भारत की इस मुहिम का रास्ता तो लंबा है, लेकिन इसके बहाने चीन से रिश्ता बनाए रखने को भी ये कंपनियां तैयार नहीं हैं। ऐसे में जापान, ताइवान, कोरिया और जर्मनी का रुख करने पर कंपनियां विचार कर रही हैं। सॉफ्टवेयर के आयात के लिए यूरोप पर भरोसा किया जा रहा है। कच्चे माल के लिए रूस, चेक रिपब्लिक या पोलैंड शिफ्ट करने के लिए भी कंपनियां तैयार हैं। IEEMA के सदस्यों ने दूसरे देशों का रुख करना भी शुरू कर दिया है। इसके पहले भी कई बड़ी कंपनियों ने चीन को झटका दिया था। इसमें हीरो साइकिल्स ने चीन से 900 करोड़ रुपए के ऑर्डर को रद्द कर दिया। अलीगढ़ के ताला कारोबारियों ने 100 करोड़ रुपए के इस उद्योग की चीन पर निर्भरता खत्म करने और स्वदेशी अपनाने का ऐलान किया था। सरकारी कंपनी EESL ने चीनी मूल की एक कंपनी को दिए गए 20 लाख स्मार्ट मीटर के ऑर्डर को होल्ड पर डाल दिया। BSNL और MTNL तो पहले ही 4G tender रद्द कर चुकी हैं। एयरटेल भी अपने दो सर्कलों से हुआवे को बेदखल कर सकती है। यानी व्यापारी हों या कारोबारी, सब लोग सैनिकों का उत्साह बढ़ाने के लिए सीमा के रण की एक चाल अपने अपने क्षेत्रों में रहकर भी चल रहे हैं। आज तक ब्यूरो।
business आजतक में फिलहाल इतना ही, लेकिन देश और दुनिया की बाकी खबरों के लिए देखते रहिए आज तक।